Hello students, welcome back to my channel. तो आज के क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं cosmetic problems associated with skin. इसमें आते हैं हमारे blemishes, wrinkles, acne, prickly heat and body odour. इन सब चीज़ों को आज के क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं।
हेलो स्टूडेंट्स, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Cosmetic problems associate with skin, blemish and wrinkles, acne, wrinkles, heat and body odours. तो इसके बारे में आज के क्लास में डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट है हमारा blemishes एंड blemishes के बारे में जैसे देखें तो इसमें बोला जा रहा है blemishes are marked as area of discoloration dark spots on the skin generally caused by the acne breakouts. अब जैसे देखें तो फिर जो blemishes जो रहता है इसमें क्या होता है कि जैसे हम acne, अगर acne पिंपल्स रहते हैं हमारे फेस पे या फिर हमारे कोई से भी बॉडी पार्ट्स पे, तो उसको हम लोग क्या करते हैं, फोड़ देते हैं ना, यानी कि ब्रेकआउट्स कर देते हैं। तो उसके कारण से जो आ, काला धब्बा बनता है, काला जो स्पॉट्स बनता है, डार्क स्पॉट्स बनता है, उसी को क्या बोला जाता है, blemishes बोला जाता है। आगे जैसे देखिए, they can also be attributed to factors like hormonal imbalance, genetics and improper skin cares, poor diets and sun exposure and ageing. तो ये सब जो कारण रहते हैं जिसके कारण से क्या होता है, ये सब जो फैक्टर्स हैं वो रिस्पॉन्सिबल रहते हैं किस चीज के लिए, acne होने के लिए, पिंपल्स आने के लिए, जिसके कारण से क्या होता है blemishes आते हैं, यानी कि जो हमारे फेस रहते हैं उसमें डार्क स्पॉट्स आते हैं, डिस्कलरेशन आता है हमारे फेस पे, ठीक है। तो ये सब इसके कारण रहते हैं। आगे अब इसमें आगे जैसे देखें, common type include causes blemishes. First है acne. Acne के बारे में जैसे देखें तो फिर one of the most common blemish causing condition is acne. This can cause raised pustules and pimples as well as flat blackheads and whiteheads. अब इसमें जैसे देखें तो फिर जो acne जो रहता है सबसे कॉमन जो है blemishes कॉजिंग कंडीशन रहता है, जिसके कारण से क्या होता है हमारे चेहरे पे क्या आता है, हमारे फेस पे क्या आता है, दाग धब्बे बनते हैं, है ना, जो डार्क स्पॉट बनते हैं वो इन्हीं के कारण से होता है। आगे जैसे देखें सेकेंड हमारा स्कार्स। स्कार का फॉर्मेशन कैसे होता है, तो इसमें बोला जा रहा है scarring is another of the most common blemishing, यानी कि एक तरीके से स्कारिंग जो है वो भी एक तरीके का कॉमन एक causes है जिसके कारण से जो है ब्लेमिशिंग होता है। It's cause by too much collagen building up after the injury and can range widely in size, colour and texture. अब जैसे देखें तो फिर स्कारिंग मतलब कि जो चोट लगने चोट लगने के बाद जो उसका स्कार्स का फॉर्मेशन करता है हमारी स्किन को क्या करने के लिए, भरने के लिए, जैसे बोले है ना, घाव के चोट लगने के बाद जो घाव जो है वो भरता है तो उसको स्कार्स का फॉर्मेशन बोलते हैं। तो उसके कारण से जो वहां पे निशान बन जाता है उसी को क्या बोला जाता है, स्कार्स बोला जाता है, ठीक है। तो जैसे इंजरी कहीं पे भी चोट वोट लगता है तो उसके कारण से क्या होता है वहां पे कोलेजन जो है इकट्ठा होने लगता है, वहां पे बिल्डिंग्स बनाने लगते हैं, तो उसके कारण से क्या होता है बहुत ज्यादा मात्रा में क्या हो जाता है वहां पे इकट्ठा हो जाता है, जिसके कारण से क्या होता है वहां का जो कलर है और जो टेक्सचर है वो चेंज हो जाता है। तो इसी को क्या बोला जाता है, स्कार्स बोला जाता है। और इसके कारण से क्या होता है, ब्लेमिशिंग होता है, मतलब कि डार्क स्पॉट्स बनते हैं, धब्बे बनते हैं, है ना, डिस्कलरेशन देखा जाता है। अब आगे जैसे देखिए, reduce large scars using skin oil containing vitamin C. अब इसमें जैसे देखें तो फिर जो स्कार्स का फॉर्मेशन हुआ रहता है, अगर बहुत ज़्यादा मात्रा में है तो उसको हम लोग कम कर सकते हैं। क्या यूज़ करके? Skin oil containing vitamin C, जो विटामिन सी कंटेनिंग करने वाले जो ऑयल्स रहेंगे, स्किन स्किन ऑयल्स रहेंगे, उसका यूज़ करके क्या कर सकते हैं हम लोग इस चीज़ को कम कर सकते हैं, रिड्यूस कर सकते हैं। बर्थ मार्क्स, अब जो बर्थ मार्क जैसे बोलते हैं कि बचपन से जो निशान हमको मिला रहता है उसके बारे में जैसे देखें तो फिर ये क्या है, blemishes that appears as flat patches of discoloration that are present in birth और develop then a person is very young और कॉल्ड बर्थ मार्क्स। अब जैसे देखें तो जो बर्थ मार्क रहता है एक तरीके का फ्लैट पैच रहता है, यानी कि एकदम आ, सटा हुआ यानी कि चिपका हुआ एक पैच की तरह कलर रहता है ना, डिस्कलरेशन रहता है, that are present in a birth और develop then a person in very young. अब जैसे देखें तो ये जन्म से ही हमारे यानी कि बॉडी में जो है, हमारी स्किन में जो है ये रहता है, और अब जैसे जैसे वो जो है वो यंग होते जाते हैं वैसे वैसे वो जो है जो बर्थ मार्क रहता है वो बढ़ते जाता है और उसी को जो है बर्थ मार्क बोला जाता है। They can usually be treated with steroids and laser treatments. अब इसको हम ट्रीट कैसे कर सकते हैं तो फिर स्टेरॉइड्स का यूज करके एंड जो ट्रीटमेंट लेजर ट्रीटमेंट आता है उसके थ्रू इस चीज को ट्रीट किया जाता है। अब आगे जैसे देखें तो फिर फोर्थ है हमारा एज स्पॉट। एज स्पॉट्स के बारे में जैसे देखें तो फिर इसमें बोला जा रहा है sun exposure may cause age spots in older peoples और younger peoples who tan a lot. अब जो है एज स्पॉट्स क्या रहता है, ये सन एक्सपोजर के कारण से ये चीजें जो है वो कॉज करता है। ये जो है बहुत ज्यादा मात्रा में सनलाइट के प्रेजेंस में होने के कारण से older peoples and younger peoples में दोनों में ये चीज जो है वो देखा जाता है। And they usually look like small grey, black और brown mark and can be treated with skin bleaching cream. अब इसमें जैसे देखें तो फिर इसका ये किस तरीके से दिखता है तो फिर स्मॉल छोटे छोटे इस तरीके से जैसे, जैसे देखें ये तो ये अगर हमारा स्किन है तो यहाँ पे आपको ब्लैक ब्लैक दिखेगा, है ना, इतने में ब्लैक दिखेगा, इतने में ब्राउन ब्राउन दिखेगा, या फिर ब्लैक दिखेगा, ब्राउन दिखेगा, ग्रे दिखेगा। तो इस तरीके से छोटे छोटे पैचेस टाइप के बनने लग जाते हैं। तो ये क्या है हमारे एज स्पॉट्स बोला जाता है, ठीक है। तो इसको ठीक करने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, स्किन ब्लीचिंग क्रीम का जो है यूज किया जाता है। अब आगे जैसे देखें फिफ्थ है हमारा अनइवन स्किन टोन। इसमें देखें तो फिर a blotchy skin tone is also a very common though often more subtle form a blemish also known as hyperpigmentation. It is caused by a irregular over production of melanin. अब इसमें जैसे बोला जा रहा है कि जो ब्लॉची स्किन टोन रहता है, मतलब कि जो धब्बेदार स्किन टोन रहता है वो बहुत ही कॉमन रहता है। इसमें जो है बहुत ही छोटे छोटे जो है ब्लेमिश जो है वो पाए जाते हैं, also known as hyper pigmentation. अब इसी को जो है हाइपर पिगमेंटेशन बोला जाता है, जो किसके कारण से कॉज होता है, irregular over production of melanin. बहुत ज्यादा मात्रा में मेलेनिन के प्रोडक्शन के कारण से जो है वो ये चीज जो है देखा जाता है। रेमेडीज के बारे में जैसे देखें तो फिर इसके ट्रीटमेंट के लिए क्या क्या रेमेडीज हम लोग यूज करते हैं, तो उसमें फर्स्ट है calamine lotion, organic cocoa butter and बेकिंग सोडा यूज़ कर सकते हैं, एग वाइट हो गया, एप्पल एप्पल साइडर विनीगर हो गया, aloe vera gel, organic honey, lemon juice, toothpaste, neem, papaya, organic shea butter and turmeric face mask. तो इन सब चीज़ों का यूज़ करके हम लोग ब्लेमिशिंग जो आता है, blemishes जो आता है उसको हम लोग क्या कर सकते हैं, ट्रीट कर सकते हैं। ऑयल्स का भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि आलमंड ऑयल हो गया एंड एर्गन ऑयल हो गया, टी, टी ट्री ऑयल हो गया, वर्जिन कोकोनट ऑयल हो गया, ऑलिव ऑयल हो गया एंड रोसिप ऑयल हो गया, जोजोबा ऑयल हो गया। तो इन सब ऑयल्स का यूज़ करके भी हम लोग क्या कर सकते हैं, इस चीज़ को ट्रीट कर सकते हैं। आगे जैसे देखें तो फिर हमारा सेकंड है wrinkles. Wrinkles क्या होते हैं इसके बारे में जैसे देखें तो इसमें बोला जा रहा है wrinkles are the lines and creases that form in our skin. Some wrinkles can become deep crevices or, uh, furrows and may be especially noticeable around your eye, mouth and neck. अब जैसे इसमें बोला जा रहा है जो हमारा wrinkles रहता है वो skin में, हमारी skin में फॉर्म करता है, जो एक तरीके से लाइन की तरफ फॉर्म करता है। और ये जो wrinkles है ज़्यादातर जो है हमारे जो आईज रहते हैं ना, आईज के जस्ट नीचे में जैसे बोल सकते हैं, या फिर माउथ के जैसे नीचे में है ना, नेक के पास जैसे बोले तो फिर इन सब चीज़ों में जो है wrinkles देखा जाता है। अब क्लासिफिकेशन ऑफ wrinkles में देखें तो फिर फर्स्ट हमारा लाइनर wrinkles. लाइनर wrinkles में देखें तो फिर इसमें बोला जा रहा है commonly called crow's feet around the outer corner of the eye. अब, अब इसमें जैसे बोला जा रहा है कि जो लाइनर wrinkles रहता है उसको क्राउज बोला जाता है, और ये जो रहता है हमारे आउटर कॉर्नर में रहता है, हमारे आई के आउटर कॉर्नर्स में जो है ये प्रेजेंट रहता है। और अब सेकेंड हमारा ग्लाइफिक wrinkles. ग्लाइफिक wrinkles में जैसे बोला जा रहा है कि क्रिस क्रॉसिंग ट्रायंगुलर और rectangular wrinkles commonly seen on the cheeks and nape of neck. अब जिससे देखें तो फिर ये जो ग्लिफिक wrinkles रहता है एक तरीके से क्रिस क्रॉस, मतलब कि जैसे ये हमारा skin हो गया तो ये जैसे हमारे चीक हो गया तो उसमें जैसे इस तरीके से बहुत सारे निशान बनने लग जाते हैं, मतलब कि अगर जैसे देखें तो इस तरीके से क्रॉस के फॉर्म में जो है wrinkles जो है वो दिखाई देते हैं हमारे चीक के ऊपर या फिर नेक के ऊपर जैसे बोले तो। तो इस तरीके से जो है ग्लिफिक wrinkles होता है। अब देखें तो फिर सेकंड है इसका, थर्ड हमारा है क्रिंकलिंग। अब क्रिंकलिंग में जैसे देखें तो फिर इसमें बोला जा रहा है fine wrinkles commonly seen on the unexposed skin of elder peoples. अब जैसे देखें तो एक तरीके से फाइन wrinkles रहता है कॉमनली, ये चीज जो है ओल्डर्स में जैसे देखें एल्डर पीपल्स जो है उसमें ये चीज जो है वो देखा जाता है, ठीक है। अब इसमें causes के बारे में देखें तो फिर इसमें बोला जा रहा है कि जो एज हो गया है, स्मोकिंग हो गया एंड लाइट एक्सपोजर के कारण से, इन सब चीजों के कारण से जो है वो wrinkles जो है वो कॉज करता है। ट्रीटमेंट जैसे देखें तो इसमें टॉपिकल treatments में टॉपिकल रेटिनॉइड्स हो गया, विटामिन ए रेटिनॉइड्स, इन सब चीजों का यूज किया जाता है। नॉन प्रिस्क्रिप्शन जो रिंकल क्रीम्स आता है उसका किया जाता है, एंटी रिंकल क्रीम्स जो आते हैं उसका, उन सब चीजों का जो है इसमें यूज किया जाता है wrinkles को ट्रीट करने के लिए।
इसमें थर्ड है हमारा prickly heat. Prickly heat के बारे में जैसे देखें तो इसमें बोला जा रहा है कॉमनली कॉल्ड हीट रैश और miliaria. It is caused by obstruction to the sweat duct. Skin care is the main treatment and it is heat rash characterized by itchy red spots which develop on the chest, under the armpits and between the thighs in the hot countries. अब इसमें जैसे बोला जा रहा है कि जो prickly heat रहता है इसको हीट रैशेस के नाम से भी जाना जाता है, और ये जो है किस कारण से होता है, obstruction of the sweat gland. Sweat gland के यानी कि, अ, उसका जो स्वेट डक्ट रहता है वो जब बंद हो जाता है, ऑब्स्ट्रक्ट हो जाता है, उसके कारण से जो है ये कॉज करता है। इसका मेन ट्रीटमेंट क्या रहता है, स्किन केयर जो है इसका मेन ट्रीटमेंट है, ठीक है, कि अपने स्किन का जो है ख्याल रखें, केयर करें। एंड ये जो प्रोसेस है, ये जो, अ, prickly heat है वो किसके कारण से, और जैसे देखें तो फिर किस तरीके से होता है, तो फिर ये basically caused by blockage of sweat gland. जब स्वेट ग्लैंड जो है ब्लॉक हो जाता है तो उससे क्या होता है, स्वेट जो है बाहर नहीं आ पाता, उसके कारण से जो है ये prickly heat जो है वो देखा जाता है। इसका जो इमेज है मैं आप लोग को वीडियो में, अ, दिखा दूंगा, उसमें आप लोग देख लेंगे कि किस तरीके से ये चीज हो, जो है होता है। Causes के बारे में जैसे देखें तो इसमें causes जो है ब्लॉकेज स्वेट ग्लैंड्स, यानी कि स्वेट ग्लैंड के ब्लॉकेज हो जाने के कारण, इन्फ्लेम्ड स्किन, जब हमारे स्किन, जब हमारा स्किन जो है वो इन्फ्लेम्ड रहता है उस केसेस में, ड्रेस बेबी टू वार्मली, तो इसके कारण से जो है वो कॉज करता है। आगे जैसे, अ, इसके प्रिवेंशन के बारे में देखें तो हम इस चीज को किस तरीके से प्रिवेंट कर सकते हैं। Spend as little time as possible in direct sunlight, मतलब कि, अ, हमें कुछ टाइम के लिए कम से कम डायरेक्ट सनलाइट के, अ, संपर्क में हमको जाना चाहिए। इससे क्या होगा, थोड़ा सा पसीना आएगा, हमारे जो, अ, स्वेट डक्ट जो है वो अगर ब्लॉकेज आ जा रहा है तो वो कम से कम खुले, है ना, स्वेट जो है वो बॉडी से बाहर है, तो इस चीज़ के लिए थोड़े से स्पेंड हमको सनलाइट के, अ, डायरेक्ट सनलाइट में हमको जाना चाहिए। अब इसमें जैसे बोला जा रहा है take, uh, frequent breaks in cool shades areas, यानी कि जो कूल एरिया सेड्स, सेड्स एरिया हो गया उससे थोड़े से हमको ब्रेक्स लेने चाहिए, मतलब वहां से थोड़े से निकल के बाहर जो नेचुरल टेम्परेचर रहता है उसमें थोड़े टाइम के लिए इन्वायरमेंट में रहने चाहिए। Wear light loose, wear light loose fitting clothing, मतलब कि हमें जो है लाइट जो है, इसमें जैसे बोला जाए कि हमें light weight and, uh, loose fitting जो क्लॉथ है वो पहनने चाहिए। अवॉइड कैफीन, कैफीन को अवॉइड करनी चाहिए। अब इसमें body order के बारे में जैसे देखें तो इसमें बोला जा रहा है body odour is unpleasant smell produced by bacteria on the skin that breaks down of the acid and sweats. अब ये जो है body order किसके कारण से होता है, जब एसिड का ब्रेक डाउन होता है हमारे बॉडी में तो उसके कारण से स्वेट जो है वो बाहर आता है, तो इसके कारण से हमें हमारे बॉडी में ऑर्डर्स जो है अनप्लेजेंट जो स्मेल जो है वो प्रोड्यूस होता है। अब इसमें आगे वही बोला जा रहा है कि जैसे स्वेट ग्लैंड जो रहता है वो थोड़ा सा डेवलप हो जाता है, जिसके कारण से जो है, अ, ऑर्डर जो है वो प्रोड्यूस होने लगते हैं, ठीक है। अब इसमें जैसे बोला जा रहा है foot order के बारे में, तो इसमें foot order में वही है कि जैसे हमारे पैरों में जो स्वेट्स आते हैं इवोपरेट नहीं हो पाते, हमारे पैर में ही रह जाते हैं, जिसके कारण से कई सारे बैक्टीरियाज आ जाते हैं ना, तो उससे जो ऑर्डर, अनप्लेजेंट ऑर्डर जो बनता है, स्मेल जो बनता है, उसी के बारे में बताया जा रहा है कि जो foot order रहता है वो किस तरीके से प्रोड्यूस होता है। एंड इसके treatment के लिए जैसे देखें तो हम लोग किस तरीके से इस चीज़ को ट्रीट कर सकते हैं, तो उसको आगे देखेंगे। तो इसमें आगे जैसे देखें तो इसके, अ, किन टाइप के जो एसिड हैं जो प्रेजेंट रहते हैं हमारे बॉडी ऑर्डर्स में, तो उसमें फर्स्ट है हमारा, अ, प्रोपियोनिक एसिड रहता है एंड सेकेंड है आइसोवैलेरिक एसिड। तो ये दो टाइप के जो एसिड हैं जो हमारे बॉडी में प्रेजेंट रहते हैं, इन्हीं के कारण से जो है हमारे बॉडी ऑर्डर्स जो है वो प्रोड्यूस होते हैं। Treat and prevention of the body odour, अब ट्रीट कैसे कर सकते हैं, प्रिवेंट कैसे कर सकते हैं हमारे बॉडी ऑर्डर्स को, तो उसमें कुछ स्टेप्स हैं जिससे हम लोग अपने बॉडी ऑर्डर को कंट्रोल कर सकते हैं। Wash daily and warm water, हम, अ, डेली हमें हमारे अपने आप को जो है वॉश करना चाहिए, नहाना चाहिए, ऐसा बोल सकते हैं। सेकेंड क्लॉथिंग है ना, use natural fibres, natural fibre वाले जो कपड़े रहते हैं उसका यूज करना चाहिए। Avoid spicy food and deodorants का यूज करना चाहिए। तो ये सब चीज़ जो है इसके कारण से हम लोग इसका यूज करके जो है हम लोग बॉडी ऑर्डर को कम कर सकते हैं, खत्म कर सकते हैं, ठीक है। आगे जैसे treatment of foot odour, foot odour को कैसे हम लोग ठीक कर सकते हैं, तो उसमें जैसे फर्स्ट है wash feet in warm water regularly at at least one once a day. अब इसमें कम से कम, अ, दिन में, अ, एक बार तो हमें वार्म वाटर से क्या करना चाहिए, हमारे फीट को वॉश करना चाहिए। सेकंड जैसे बोला जा रहा है wear a clean pair of socks each day, हम हर दिन जो है एक साफ सुथरा जो सॉक्स रहता है उसको पहनना चाहिए। तो इस तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं, हमारे foot order और बॉडी ऑर्डर को कम कर सकते हैं और ठीक कर सकते हैं, खत्म कर सकते हैं। सो आई होप आप लोग को आज का वीडियो अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आज का वीडियो आप लोग के लिए थोड़ा भी हेल्पफुल रहा हो तो प्लीज चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स को शेयर करें and thanks for watching this video.